हेलो फ्रेंट्स मैं मुखेस पार्टिदार और आप देख रहे हमारे यूट्व चेनल यसरा सलूसंस तो फ्रेंट्स हर बार की तरह इस बार भी आपके लिए एक और ग्रेट और सांधर वीडियो लेकिया तो आज के वीडियो में आपको मैं गूगल क्रोम के एक सांधर ट्रि गूगल क्रोम को मैंनियोली इंकगनीटो मोड में स्विच करते हैं तो और कभी-कभी भूल जाते हैं तो फ्रेंट्स इसके लिए आपको मैं जो ट्रिक बता रहा हूं जिसके तुरु जब भी आप गूगल क्रोम को ओपन करेंगे तो गूगल क्रोम आपका डिफॉल्ट हमारा यह हम से कह shout Mexe की योर्ड रॉजर हिस्ट्री किकिश से यूर डेटा है इंफ्रमेस्थ एंद फॉम वह इसमें स्षिलम होती है यानिए आपक पी pop रावेशिंए इसमें सेफ होती है इन क scenario पीड नहीं कर सकता, आपके password हुए, आपके इसके बाद time files हुई, cookies हुई, किसी प्रकास से save नहीं होती friends, तो यहाँ पे मैं इसको close कर देता हूँ, और जो क्या ट्रीग है, तो friends इसके लिए आपको अपना जो Google Chrome है, उसके shortcut पे आपको यहाँ पे right click करना है, तो जैसे आप right click करेंगे आपको नीचे की और आजाना है, तो जैसे आप properties पे आएंगे, तो यहाँ पे properties पे click करके, यह properties का डालक बोक्स ओपन हो जाएगा आपके सामने, तो यहाँ पे डालक बोक्स के ओपन होने के बाद friends, आपको यहाँ पे नीचे आपको एक option मिलेगा target का, तो यह target box है, इसी के अंदर आपको कुछ changes करना है, तो यह target जो option है, इसमें जो quotes दे रखें आखरी में, inverted comma, उसके बाहर आपको थोड़ा सा space दे के, hyphen लगा के incognito लिखना है, तो यहाँ पे जो quotes है, उसके outside आपको थोड़ा space बार दबा के, आपको hyphen type करना है, तो जैसे hyphen type करेंगे, उसके बा कर देना है, और आप से administrator permission भी मांगेगा, तो permission आपको provide कर देना है, तो इतना type करने के बाद, hyper incognito type करने के बाद, आपको नीचे की ओर चले जाना है, तो apply बटन पे click करके नीचे continue कर देना, यहाँ पे administrator permission आपको दे देना होगी, तो continue पे आप जैसे ही click करेंगे, उसके इन कगनीटो बोड में open होगा, तो मैं यहाँ Google Chrome को open करके आपको दिखा रहा हूँ, कि इन कगनीटो बोड में open हुआ, और इसके बाद, एक दो बार और open करके आपको दिखाता हूँ, कि किस प्रकार से incognito mode में open होगा, तो जब भी आप Google Chrome को open करेंगे, तो हर बार यह incognito ब कर बार आऊं, इन कगनीटो मोड में, तो मेरे किसी भी प्रकार के जो data है, password है, वो आप save नहीं होगे, यानि कि मेरी privacy को कोई भी, या hack या check नहीं कर सकता, तो आई, तो इस प्रकार से आप incognito mode को default रूप से हर बार open कर सकते हैं, Google Chrome में, और आपकी जो personal information है, उसको hack होने से, चोरी होने से बचा सकते हैं, तो यहाँ पर incognito mode हर बार आपके Google Chrome में open होगा, तो यह एक simple सी trick थी friends, और जिसके थूरू आप जो incognito mode open कर सकते हैं, हर बार आपने Google Chrome ब्रावजर में तो आए हो friends, आपको वीडियो पसन आए होगी, वीडियो पसन आई तो like कीजिए, चैनल को subscribe नहीं किया, तो subscribe कर लेए, once again thank you for watching.